सालों के अंदर मैं बहुत ही खुशकिस्मत हूँ कि मुझे बहुत बड़े बड़े लीडर्स के साथ काम करने का मौका मिला। मुझे ऐसे ऐसे लोगों के साथ काम करने का मौका मिला जिनके साथ मैं आज से करीबन दस साल पहले बाइक के पीछे बैठकर हरियाणा के खेतों में एग्री एटी टू को प्रमोट करने जाया करता था, राइट। और आज वो लोग ऑडी बी एम डब्ल्यू चला रहे हैं। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे ऐसे हाउस वाइफ के साथ काम करने का मौका मिला जिन्होंने vestige पे विश्वास किया, अपने ऊपर विश्वास किया और आज वो बी एम डब्ल्यू और दस दस लाख रुपए का चेक ले रही हैं। सो इन बारह सालों के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिला। एक प्रेजेंटेशन है जो मैं आप सबके साथ जरूर शेयर करना चाहूंगा, because मेरी ये पहली मुलाकात है आपके साथ, तो मैं आपके बारे में ज्यादा नहीं जानता, बट ये चीज मुझे लगता है कि हम सबको ये चीज जरूर पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको vestige में कामयाब होना है, अगर आपको जिंदगी में आगे बढ़ना है, तो हमें ये प्रेजेंटेशन I believe आपके थोड़ा थोड़ा आपके काम आएगी, आपके लिए काम आएगी और आपके डाउनलाइन के लिए काम आएगी। मैं जब भी लोगों से मिलता हूँ इन बारह सालों के अंदर मैं बहुत सारे लोगों से मिलने का मुझे मौका मिला, तो एक चीज मैं हमेशा पूछता हूँ कि जिंदगी में कामयाब होने के लिए इंसान को सबसे ज्यादा क्या चीज की जरूरत होती है। और आप बिलीव करेंगे सौ में से 95 परसेंट या 99 परसेंट लोग कहते हैं कि इंसान को जिंदगी में कामयाब होने के लिए अपने आप को MOTIVATE रखना बहुत जरूरी है, because motivation बहुत जरूरी होता है आगे बढ़ने के लिए। मैं मैं my dear friends एक चीज बिलीव करता हूं कि मोटिवेशन जरूरी होता है, और पर प्रॉब्लम क्या होती है मोटिवेशन के साथ कि जितनी जल्दी मोटिवेशन हमें प्राप्त होता है, हमारे अंदर आता है, उससे कहीं गुना ज्यादा जल्दी मोटिवेशन हमारे से दूर भी हो जाता है। मतलब अगर सिंपल भाषा में समझाऊं तो मोटिवेशन बिल्कुल ना एक एक गैस के अंदर भरे, एक गुब्बारे के अंदर भरी हुई गैस की जैसा है कि जब तक उस गुब्बारे में गैस रहेगी तब तक तो गुब्बारा उड़ता रहेगा, लेकिन जैसे धीरे धीरे गैस कम होनी शुरू हो जाती है, गुब्बारा धीरे धीरे नीचे आना शुरू हो जाता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि MOTIVATE होने के बहुत तरीके होते हैं। हम किताबें पढ़ के MOTIVATE होते हैं, हम यूट्यूब वीडियोस देख के MOTIVATE होते हैं, हम किसी कामयाब व्यक्ति की स्टोरी सुन के MOTIVATE होते हैं, राइट। <clears throat> आज हमें हमारे अपलाइन की गाड़ी MOTIVATE कर रही है, अपलाइन का चेक MOTIVATE कर रहा है, बट प्रॉब्लम क्या होती है, जब तक हम किताब पढ़ रहे हैं, जब तक हम अपलाइन के साथ हैं, जब तक हम हाँ, कोई कोई स्टोरी सुन रहे हैं, तब तक तो MOTIVATE होते हैं, पर जब हम अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस आ जाते हैं, जब हम घर वगैरह आ जाते हैं या अपने दोस्तों से, लोगों से मिलते हैं, तो धीरे धीरे वो मोटिवेशन कम होना शुरू हो जाता है। अब ऐसी क्या चीज है, देखिए एक चीज जरूरी है कि मोटिवेशन चाहिए, बट ऐसी क्या चीज है जो इस गुब्बारे के अंदर गैस को बरकरार रखे, बनाए रखे। सो मैं बिलीव करता हूं इस दुनिया में सबसे बड़ा मोटिवेशन कभी भी बाहर से नहीं आता। इस दुनिया में सबसे बड़ा मोटिवेशन हमारे अंदर होता है, जिसको अंग्रेजी में सेल्फ मोटिवेशन कहते हैं। इस दुनिया में आपको एक ही चीज MOTIVATE कर सकती है, या हम इंसानों को, हम ह्यूमन को एक ही चीज MOTIVATE करती है जिसको कहा जाता है NEED. NEED मतलब हमारी जरूरत। जरूरतें इंसान को हमेशा MOTIVATE करती हैं। मैं बहुत एग्जाम्पल दे सकता हूं आपको।
एक बच्चा पूरे साल पढ़ाई नहीं करता, लेकिन जब उसका पेपर आने वाला होता है तो लास्ट के एक महीने में वो पूरे साल की पढ़ाई कर लेता है, क्योंकि उसको एक जरूरत पैदा हो जाती है कि अगर मैं अभी भी नहीं पढ़ूँगा तो मैं फेल हो जाऊँगा और मैं अगली क्लास में नहीं जा पाऊँगा। अगर मैं आप में से किसी को बोलूं कि दोपहर के दो बजे गर्मी के टाइम पे, सड़ती गर्मी के टाइम पे दोपहर के दो बजे आपको धूप में जाना है तो शायद आप नहीं जाओगे। लेकिन एक ही रिक्शा चलाने वाला ही होता है जो तपती धूप के अंदर भी दोपहर को रिक्शा चला रहा होता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि अगर मैं रिक्शा नहीं चलाऊँगा तो ये ये मेरी जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएगा, मतलब मैं अपने बच्चों को शाम को खाना नहीं खिला पाऊँगा। अब एक चीज देखो, अगर कोई हमसे बोलता है कि दस किलोमीटर पैदल चलना चला चलो, तो शायद हम दस किलोमीटर बहुत कम लोग चल पाएँगे। लेकिन ये लॉकडाउन के अंदर जब कोरोना फैल चुका था, जब लॉकडाउन हो चुका था, दिल्ली में कितने सारे ऐसे हमारे मजदूर भाई हैं जो 200, 200, 300, 300 किलोमीटर पैदल चले थे, अपने गाँव चले गए थे, क्योंकि उनका गुजारा दिल्ली में नहीं हो रहा था। तो एक चीज समझिए कि आपको आपकी जरूरतें MOTIVATE करती है और ये जरूरतें हमारी वक्त के साथ बदलती रहती हैं। इसीलिए अगर आप अपनी जरूरतों को, अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए कोई भी काम करते हो तो आपकी NEED आपको हमेशा MOTIVATE करने में आपकी मदद करती हैं। अब मैं कुछ आपके साथ ऐसी चीजें शेयर करना चाहूँगा कि यार हमें लगता है कि हमें पैसा कमाना चाहिए, या हमें लगता है कि हमें पचास हजार रुपए आ जाएँ, हम एक लाख रुपए कमाना चाहते हैं, हम पाँच लाख रुपए कमाना चाहते हैं, हम अपनी गाड़ी लेना चाहते हैं, हमारा, हमारे सपना है, हमारी जरूरत है, हम अपना घर लेना चाहते हैं। तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा कि जिंदगी में सिर्फ पेट भरने के लिए या दो वक्त का तीन वक्त का खाना खाने के लिए अगर हम आए हैं तो शायद हम गलत कर रहे हैं। बिकॉज़ एक चीज हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा कि भगवान ने अगर इंसान को दिमाग दिया है तो उस दिमाग का इस्तेमाल करके अपनी जिंदगी को काटना नहीं चाहिए, जिंदगी को बेहतरीन बनाना चाहिए। माय डियर फ्रेंड्स, मैं कुछ ऐसी चीज आपसे शेयर करना चाहूँगा जो हमें सोचने पर मजबूर करेंगी कि हम जो भी वेस्टीज में कर रहे हैं या आज हम जिस भी लेवल पे हैं, हमें पहुँचना कहाँ तक है, हमें हमारी आगे हमें क्या चीजें MOTIVATE करने के लिए हमारे लिए जरूरी है। नाउ चलिए, मैं जो मैं NEED की बात कर रहा हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा आपके साथ NEED डिस्कस करना चाहूँगा। कहते हैं different people has different need, कि हर इंसान की जरूरतें अलग अलग होती है। कोई वेस्टीज में, आप में से कोई वेस्टीज ज्वाइन किया है लाखों रुपए कमाने के लिए, कोई वेस्टीज में आया है फॉरेन ट्रिप जाने के लिए, कोई अपनी गाड़ी लेने आया है, कोई अपना घर बनाने आया है, कोई समाज सेवा के रूप में आया है। सो अलग अलग जरूरतों के हिसाब से हम वेस्टीज को हमने ज्वाइन किया है या हम जो भी काम करते हैं, हर इंसान के अलग अलग जरूरतें होती हैं। अगर एक परिवार में, एक घर में, एक अगर माँ बाप के दो बच्चे हैं तो दोनों की जरूरतें अलग अलग होंगी। किसी को घूमना फिरना अच्छा लगता होगा, किसी को घर बैठना अच्छा लगता होगा। सेम वे हम सब की भी नीड्स डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं।
राइट? तो हमें सबसे पहले अपनी नीड्स को, अपनी जरूरतों को समझना जरूरी है। हम जो भी काम कर रहे हैं, चाहे हम छोटे से छोटा काम कर रहे हो, चाहे बड़े से बड़ा काम कर रहे हों, हम उस काम में तभी कामयाब हो पाएंगे जब हम उस काम के साथ अपनी नीड्स को कनेक्ट कर देंगे कि हम वो काम कर क्यों रहे हैं। एक आदमी, एक, अब एक आदमी क्यों इतनी मेहनत कर रहा है, या एक मजदूर आदमी क्यों इतना धूप में धक्का खा रहा है, या एक, एक नौकरी वाला आदमी क्यों अपनी पूरा दिन नौकरी करता है, या एक, एक दुकानदार क्यों पूरा दिन दुकान खोल के बैठा हुआ है, या हम लोग भी जो वेस्टेज कर रहे हैं वो क्यों का जवाब my dear friends हमें पता होना चाहिए। सो, एक इंसान की सबसे पहली जरूरत हो, क्या होती है, उसको कहा जाता है बेसिक नीड्स। ये इंसान की सबसे पहली जरूरत होती है, मतलब ये एक वो जरूरत है जिसके बिना कोई जिंदा नहीं रह सकता। एक रिक्शे चलाने वाले से लेकर या एक गरीब से गरीब आदमी से लेकर एक अरबोपति आदमी भी जो भी काम कर रहा है वो सबसे पहले अपनी इस जरूरत को पूरा करने के लिए कर रहा है। आज से बहुत साल पहले एक, एक मूवी आई थी जिसका नाम था रोटी कपड़ा और मकान। इसका मतलब हम हर चीज के बिना रह सकते हैं बट अपनी बेसिक नीड के बिना हम नहीं रह सकते। और वो क्या-क्या होती हैं, जैसे कि हमें जिंदा रहने के लिए खाना चाहिए, अच्छा खाना चाहिए, साफ पानी पीना चाहिए, अच्छी हवा में सांस लेना चाहिए, एक अपने सर पे छत चाहिए हर इंसान को, कपड़े चाहिए। और आज के टाइम में एक और जरूरत है जो यहाँ नहीं लिखी हुई, जिसको इंटरनेट कहा जाता है, जो इंटरनेट भी आज हमें चाहिए। अब ऐसी कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज हैं जहां पर हम अपनी इस नीड को पूरा कर पाते हैं। लाइक इंसान नौकरी करता है, नौकरी के अंदर वो इतना पैसा कमा पाता है कि अपना तीन वक्त खाना गुजारा कर लेता है। हम जनरल स्टोर्स में जाकर अपनी इन जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। हम बड़े-बड़े मॉल्स में जाते हैं इन जरूरतों को पूरा करने के लिए। हम प्रॉपर्टी डीलर्स, रियल एस्टेट्स के पास जाते हैं ताकि हम अपने सर पे छत ला सकें, चाहे किराए की घर हो चाहे अपना घर हो, बट हर इंसान के सर पे छत होनी चाहिए। आज हमारी यही सोच रहती है। हम क्लोथिंग स्टोर जाते हैं। My dear friends, ये वो जरूरतें हैं जो आ, हर इंसान को पूरी करनी चाहिए। अब आपने अपने अपने सबसे पहला सवाल आपने अपने आप से ये पूछना है कि आज हम जो भी काम कर रहे हैं, क्या हम उस काम से इतना पैसा पर मंथ कमा रहे हैं कि हम अपनी बेसिक जरूरतों को आराम से पूरा कर सके? मतलब कि अगर, अगर पेट्रोल का रेट सौ रुपए की जगह दो सौ रुपए लीटर हो जाए, या सिलेंडर का रेट बढ़ जाए, या सब्जियां महंगी हो जाए, या मेरे बच्चों की फीस बढ़ जाए, या दूध का बिल बढ़ जाए, तो क्या आज मैं इतनी इनकम कमा रहा हूं कि ये सारी चीजें मुझे फर्क नहीं देती? अगर आज मेरा बच्चा मुझे बोलता है कि डैड मुझे एक अच्छा सा अ, मोबाइल फोन ला कर दो, या एक मुझे अच्छे से स्कूल में एडमिशन करवा कर दो, तो क्या आज मैं इतनी इनकम कमा पा रहा हूं कि मैं अपनी इन बेसिक जरूरतों को आराम से पूरा कर सकूं?
My dear friend, जब इंसान की अब को अब होता क्या है कि आज के टाइम में हर इंसान इतना पैसा तो कमा रहा होता है कि वो अपना तीन वक्त तक गुजारा कर लेता है, लेकिन इस लॉकडाउन के अंदर जब हमारा काम बंद हो चुका था, जब नौकरियाँ चली गई थी, लोगों की सैलरीज कट के मिल रही थी, तो बहुत सारे लोगों ने कॉम्प्रोमाइज करना शुरू किया। उन लोगों ने क्या करना शुरू किया, उन लोगों ने अपनी सेविंग्स को यूज करना शुरू किया अपनी बेसिक NEED को पूरा करने के लिए। लोगों ने अपनी एफडी तोड़वाई, लोगों ने अपना गोल्ड बेचा, लोगों ने अपनी, मैंने तो ऐसे लोगों को, लोगों ने अपनी बाइक बेची, गाड़ी बेची, ताकि काम नहीं है, नौकरी नहीं है, लेकिन घर में बच्चों का पेट भरना है तो पैसा कहाँ से आएगा। लोगों ने अपनी एसेट्स बेचकर भी पैसा लिया ताकि वो अपनी एटलीस्ट बेसिक जरूरतों को तो पूरा कर सकें। तो ये वो जरूरतें होती है जिसके बिना हम जिंदा नहीं रह सकते। तो जब हमारी बेसिक NEED पूरी हो जाती है, इसके बाद जो हमारी दूसरी जो NEED होती है वो पैदा होती है, जिसे कहा जाता है हमारी सेकेंड NEED, जिसे सिक्योरिटी NEED कहा जाता है। सिक्योरिटी मतलब सिक्योरिटी किस चीज में, अगर मैं आपको बताऊँ तो हमें तीन चीजों में सिक्योरिटी चाहिए होती है। सबसे पहले अपनी हेल्थ को सिक्योर करना होता है, उसके बाद अपने पैसे को फाइनेंशियल सिक्योरिटी चाहिए होती है, और तीसरा हमें एसेट सिक्योरिटी चाहिए होती है। अब अपनी हेल्थ को सिक्योर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जिम वगैरह जाते हैं, हम लोग फिटनेस सेंटर्स ज्वाइन करते हैं, हम लोग योगा करते हैं, मॉर्निंग वॉक करते हैं, हम लोग आजकल लोग ऑर्गेनिक खाना खाने के बारे में सोचते हैं, हेल्दी खाना खाने के बारे में सोचते हैं, हम लोग सप्लीमेंट्स वगैरह लेते हैं ताकि अपने आप को हेल्दी रखा जाए, और लोग हेल्थ इंश्योरेंस करवाते हैं। अब हेल्थ इंश्योरेंस क्यों करवाते हैं? Because वो जानते हैं कि यार आज के टाइम में बीमारी का कुछ भी नहीं पता, अगर कभी कोई बीमारी लग जाएगी तो हॉस्पिटलों के इतने मोटे मोटे बिल चुकाते चुकाते हमारी कमर टूट जाएगी। तो लोग हेल्थ इंश्योरेंस करवाते हैं ताकि जो भी हेल्थ प्रॉब्लम्स आए हम इंश्योरेंस से वो पैसा निकाल सकें। लोग अपने फाइनेंशियल सिक्योरिटी के लिए, अपने पैसे को बचाने के लिए क्या करते हैं, हम लोग बैंकों में लॉकर्स बनवाते हैं, लोग स्टॉक मार्केट में पैसा खर्च इन्वेस्ट करते हैं, लोग म्यूचुअल फंड लेते हैं, गोल्ड बनाते हैं, हम लोग लाइक प्रॉपर्टीज बनाते हैं ताकि बुरे वक्त पे ये पैसा काम आए। मैं हमेशा कहता हूँ हर इंसान के पास एक इमरजेंसी फंड के नाम से पैसा जमा होना चाहिए, जिसको आप तब खर्च कर सको जब आपको बहुत इमरजेंसी आ जाए। बहुत सी चीजें होती हैं हमारे फ्रेंड्स आज के टाइम में हेल्थ को लेकर हमें हमारे पास एक सेविंग्स होनी चाहिए। आपका बच्चा आगे जाके बड़ा होगा, उसकी बड़ी पढ़ाई के लिए हमारे पास पैसा होना चाहिए। आप, आपको अपना बुढ़ापा अच्छा करना है उसके लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। आपको अपनी बेटी की शादी करनी है उसके लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। आगे बच्चा कोई बड़ा कोर्स करना चाहेगा उसके लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। तो बहुत सी चीजों के लिए हमें पैसों की जरूरत होती है। सो लोग अपने पैसों को सेव करने के लिए इन सब चीजों को यूज करते हैं, चाहे वो एफडीज हो, चाहे वो गोल्ड हो।
<clears throat> सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूँ my dear friends, तो एक चीज देखिए कि इस लॉकडाउन के अंदर बहुत टैलेंटेड इंटेलिजेंट लोगों की भी नौकरियाँ चली गई, बड़ी-बड़ी कंपनीज बंद हो गई, बड़े-बड़े शोरूम्स बंद हो गए। तो अगर सिक्योरिटी की बात करूँ, आज सिक्योरिटी नहीं है। आज अगर आप नौकरी कर रहे हो, कुछ नहीं पता कल आपकी नौकरी चली जाए। हेल्थ सिक्योरिटी क्या है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्या है। आज घर में अगर 10 लाख रुपए पड़े हुए हैं तो हम घर छोड़ के नहीं जाते, हमें डर लगता है कि चोर हमारे घर में चोरी ना कर ले। तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी क्या है, एसेट सिक्योरिटी क्या है। सो अपने आप से सवाल पूछना है कि यार क्या सिक्योरिटी है कि मेरे बाद मेरी फैमिली को वो ऐसे ही इकोनॉमिकली स्ट्रांग रहेंगे। तो जब हमारी दूसरी NEED फुलफिल होती है, फिर हमें चाहिए होती है हमारी थर्ड NEED, जिसे कहा जाता है ह्यूमन थर्ड NEED, एंड उसे कहते हैं सोशल NEED. सोशल NEED मतलब इंग्लिश में कहा, इंग्लिश में लाइन कही जाती है, a human being is a social animal, की जो हम सब, हम में और जानवरों में फर्क क्या होता है कि इंसानों को दोस्त बनाना अच्छा लगता है, हमें अपना सोशल सर्कल बड़ा करना अच्छा लगता है, हमें अच्छा लगता है लोग हमारे पास आएं, हम लोगों के पास जाएं, लोग हमारे दोस्त बने, लोग हमारे बारे में जानें, हमारे स्टेटस के बारे में जानें, लोग मतलब सोशल सर्कल बड़ा होना चाहिए। अब अपनी सोशल NEED को पूरा करने के लिए हम लोग क्या-क्या करते हैं? अपनी सोशल NEED को पूरा करने के लिए हम लोग सोशल नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं। हम लोग फेसबुक पे पूरा पूरा दिन लगे रहते हैं ताकि हम अपने सोशल सर्कल को बड़ा कर सकें। हम लोग ट्विटर का इस्तेमाल करते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ये टिकटॉक, ये सब क्या करते हैं, ये सब आपके सोशल सर्कल को बड़ा करते हैं। पर प्रॉब्लम पता है क्या है? मैं हमेशा कहता हूं कि आपका सोशल सर्कल अगर आपको पैसा कमा के दे रहा है तो तो इसका इस्तेमाल करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अगर आपको सोशल नेटवर्क आपको सिर्फ टाइम पास कर, कर रहा है तो शायद आप अपना, आप सही जगह पर उसका सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। My dear friends, social networking का इस्तेमाल करना चाहिए, बट वो करना चाहिए अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, सिर्फ टाइम पास करने के लिए नहीं करना चाहिए। सो, लोग अपनी सोशल uh, नेटवर्क चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं अपना सोशल सर्कल बढ़ाने के लिए। आ, मेरी बात को गलत मत लीजिएगा, आज हमारे पास हमारे फेसबुक पे पाँच पाँच हज़ार दोस्त बने होते हैं, पर हमें ये नहीं पता होता हमारे आस पड़ोस में कौन रह रहा होता है या हमारी बिल्डिंग में कौन रह रहा होता है। आज हस्बैंड वाइफ सामने बैठे होते हैं, आज वो आपस में बात नहीं करते पर वो व्हाट्सएप पे फेसबुक पे लगे रहते हैं। My dear friends, मैंने अगेन वही कहा कि हर चीज का ना एक एक तरीके से वो चीज अच्छी लगती है। अगर आप घर में आए हैं तो आप घर में अपनी फैमिली को टाइम दो, अपने बच्चों को टाइम दो, अपने पेरेंट्स के टाइम दो। और अगर आप सोशल नेटवर्किंग साइट यूज कर रहे हो तो ये फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप ये सब यूज करो अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, सिर्फ टाइम पास करने के लिए नहीं, राइट। इसके साथ अपने सोशल, आजकल मैं क्यों ये फेसबुक की बात कर रहा हूँ, because आज तो इतना बुरा हाल है हमारा कि आज रात को 12 बजे कोई व्यक्ति कोई फेसबुक पे फोटो डालता है और सुबह उठकर वो बाथरूम बाद में जाता है, पहले अपना मोबाइल चेक करके देखता है कितने लोगों ने लाइक किया, कितनों ने कमेंट किया, कैसा चल रहा है। भाई तो इतना ज्यादा आजकल क्रेजीनेस हुआ पड़ा है। इसके साथ अपनी सोशल NEED को पूरा करने के लिए हम लोग क्लब्स में जाते हैं, हम लोग शादियां, आप एक चीज देखो, मान लो मैं दिल्ली में रहता हूँ, मेरा कोई फ्रेंड पटना में रहता है, अब मुझे पता है मेरे कजन है या मेरा फ्रेंड है उसकी शादी है, मैं अपनी फैमिली के साथ दिल्ली से स्पेशल पटना गया, 3-4 दिन वहां पे लगाया, सारा खर्चा किया। शायद मैं खाना खाने के लिए पटना नहीं गया क्योंकि उससे ज्यादा खर्चा तो मैंने आने जाने में और वहां रहने में कर दिया होगा। पर हम शादियों में क्यों जाते हैं कि इसी बहाने चलो यार परिवार से मिल लिया जाएगा, पुराने दोस्तों से मिल लिया जाएगा, वरना स्पेशल आजकल टाइम किसके पास है। हम लोग बच्चों के बर्थडेज करवाते हैं, स्पेशल फंक्शन करते हैं ताकि हम लोगों को बुला सके, अपनी सोशल लाइफ को अच्छा कर सके। हम लोग मॉर्निंग वॉक करते हैं ताकि वहां पे अपने जैसे लोग मिल जाएं। आप कभी पार्क में देखो, हर, हर व्यक्ति ने अलग अलग अपना झुंड बना रखा होता है, कोई योगा कर रहा होता है, कोई लाफ्टर थेरेपी कर रहा होता है, कोई जॉगिंग कर रहा होता है, कोई खेल रहा होता है। तो ये सब क्या होता है, हम दोस्तों के साथ मिलते हैं, हम लोग गेट टुगेदर करते हैं ताकि अपना सोशल सर्कल बड़ा हो सके। My dear friend, social need की जरूरत क्यों है? अगर आपके पास करोड़ों रुपया है लेकिन अगर आपको लोग नहीं जानते तो आप उस करोड़ रुपए का क्या करोगे? अगर आपके पास महंगी महंगी गाड़ी है लेकिन अगर आपके साथ उस गाड़ी के अंदर बैठने वाला कोई व्यक्ति नहीं है, उस अकेली गाड़ी को कहाँ घुमाते फिरोगे? तो सोशल, सोशल NEED भी आज बहुत जरूरी है। एक लड़का है जिसका नाम है मार्क जुकरबर्ग, उसने इंसान की सोशल NEED पे काम किया, उसने फेसबुक बनाया जिसकी वजह से आज वो दुनिया का सबसे अमीर यंग, यंगस्टर बन गया, क्योंकि उसने इंसान की तीसरी NEED पे काम किया। तो यहाँ पे सवाल अपने आप से आपने ये पूछना है कि क्या आज हम ऐसा काम कर रहे हैं जहां पे हम जब चाहें अपनी सोशल NEED को पूरा कर सकें। मैं अभी कुछ दिन पहले madhukar सर से मिला था तो मुझे उनकी एक लाइन बहुत अच्छी लगी।
madhukar जी ने मुझे बोला कि vikas जी आज हम उस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं कि मेरा जब मन करता है मैं काम पे जाता हूँ, मेरा जब मन करता है मैं अपने बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करता हूँ, मेरा जब मन करता है मैं उसको स्कूल छोड़ने भी जाता हूँ, स्कूल लेने भी जाता हूँ। मतलब एक चीज अपने आप से हमने अपने आप से एक सवाल पूछना है कि आज मैं नौकरी तो कर रहा हूँ, बट क्या वो नौकरी मुझको वो वो टाइम फ्रीडम दे रही है कि आज मैं अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर पा रहा हूँ, क्या आज मैं अपने माँ बाप के साथ टाइम स्पेंड कर पा रहा हूँ, क्या आज मैं अपनी वाइफ के साथ टाइम स्पेंड कर पा रहा हूँ, क्या आज मैं आज मैं फंक्शंस में जा पा रहा हूँ, क्या मैं आज अपनी पर्सनल लाइफ को अच्छा कर पा रहा हूँ। आज my dear friends, आज इतनी टफ जिंदगी हो चुकी है, पैसे की इतनी भागदौड़ हो चुकी है, हस्बैंड वाइफ दोनों काम कर रहे होते हैं, टाइम ही नहीं मिलता, बच्चों को, बच्चों प्ले स्कूल में बच्चों को बड़ा कर रहे हैं। सो इंपॉर्टेंट क्या है कि क्या आप अपने वर्क लाइफ बैलेंस कर पा रहे हैं? क्या आप ऐसे काम में हैं कि अगर आपका आज काम पे जाने का मन नहीं है तो आप नहीं जा रहे? सो, आज नहीं है ये चीजें। आज हमें पता है मैं दुकान नहीं खोलूंगा तो यार मेरा कस्टमर भाग जाएगा, या आज अगर मैं नौकरी पे नहीं जाऊंगा तो मेरा बॉस मुझे बाहर निकाल देगा। तो हम पैसा तो कमा रहे हैं बट शायद अपने सोशल सर्कल को इतना बड़ा नहीं कर पा रहे। और my dear friends, बुरा मत मानना, जब आपको कुछ हो जाएगा ना, भगवान ना करे कोई हेल्थ प्रॉब्लम हो जाएगी, तो आपका परिवार होगा जो आपके पास बैठा होगा, आपका बॉस या आपका कोई, कोई आपका पैसा आपके वो काम नहीं आएगा। तो इसलिए पैसा कमाना जरूरी है, बट साथ साथ अपनी सोशल NEED को फुलफिल करना भी जरूरी है। इसके साथ आगे बढ़ते हुए जब हमारी सोशल NEED पूरी होती है, फिर इंसान को चाहिए होती है अगली NEED, चौथी जरूरत, जिसको द मोस्ट पावरफुल NEED कहा जाता है, हमारी फोर्थ NEED को, इसे कहते हैं एस्टीम NEED. एस्टीम NEED मतलब, एस्टीम का मतलब क्या होता है? आज से बहुत साल पहले इंडिया के अंदर एक बहुत मशहूर गाड़ी आई थी जिसका नाम था मारुति 800। वो इतनी गाड़ी बिकी थी, हर इंसान मारुति 800 मारुति 800 चलाता रहता था। तो उस टाइम पे एक कंपनी ने गाड़ी निकाली जिसका नाम था एस्टीम। वो शायद पहली सिडेन, पहली या दूसरी सिडेन लंबी गाड़ी थी। तो एस्टीम कार में बैठने वाले व्यक्ति के मन में एक फीलिंग आती थी कि मैं ना इन मारुति 800 वालों से डिफरेंट हूं, मैं मैं इनके जैसा नहीं हूं, मैं एक डिफरेंट गाड़ी चला रहा हूं। तो एस्टीम का मतलब ही होता है अपने आप में डिफरेंट फील करना, वीआईपी फील करना, प्रिविलेज फील करना। उसको कहते हैं एस्टीम NEED. अब क्या-क्या तरीके होते हैं अपने एस्टीम NEED को पूरा करने के लिए, आइए उसके ऊपर बात करते हैं। जैसे मैंने कहा एस्टीम का मतलब होता है need to feel different, important. My dear friends, वो ऐसी क्या-क्या चीजें हैं जो हमारी एस्टीम NEED को कैटर करती हैं। सबसे पहले मैं बात करूं, बड़े-बड़े ब्रांड्स आपकी एस्टीम NEED को फुलफिल करते हैं।
एग्जाम्पल देता हूँ आपको, एक फ्लाइट के अंदर दो लोग बैठे होते हैं। एक बैठा होता है व्यक्ति जो बीस हजार रुपए के टिकट खरीद के इकोनॉमिक क्लास में बैठता है, और एक व्यक्ति होता है जो उसी फ्लाइट में लाख रुपए की टिकट दे के बिजनेस क्लास में बैठा होता है। उन दोनों ने सेम टाइम पर अपनी मंजिल पे पहुँचना है, दोनों की सेम फ्लाइट है, मंजिल भी सेम है, पर एक आदमी एक लाख रुपए दे के उसी फ्लाइट में बैठा और दूसरा आदमी बीस हजार रुपए दे के बैठा है। दोनों में फर्क क्या है? जो एक लाख रुपए की टिकट लेके उस फ्लाइट में बैठा है, उसके मन में ये आता है कि मैं इन सबसे अलग हूँ, मैं एक वीआईपी आदमी हूँ, वो अपने एस्टीम नीड को पूरा कर रहा है। आज दस हजार रुपए का मोबाइल फोन भी आता है, डेढ़ लाख रुपए का मोबाइल फोन भी आता है। लोग डेढ़ लाख रुपए का मोबाइल फोन क्यों लेते हैं? ताकि वो अपने आप को डिफरेंट फील करवा सके। आज टाटा नैनो भी आती है और बीएमडब्ल्यू भी आती है, पर लोग बीएमडब्ल्यू क्यों लेते हैं? ताकि जब वो बीएमडब्ल्यू में बैठते हैं तो उनको एक डिफरेंट फीलिंग आती है कि यार मैं एक अलग जिंदगी जी रहा हूँ। आज बड़े-बड़े ब्रांड्स आपकी इस नीड को पूरा करते हैं। आज कहने को तो एक हजार रुपए की घड़ी भी आती है और कहने को तो दस लाख रुपए की घड़ी भी आती है, लेकिन लोग दस लाख की घड़ी खरीदते हैं क्योंकि उनको पता है कि यार मैं, मैं वीआईपी हूं, मैं डिफरेंट हूं। आज एस्टीम नीड को मैं दूसरी भाषा में बताऊं, कुछ लोग इसका इस्तेमाल करते हैं दूसरों को दिखावा करने के लिए कि यार देखो आज मैं इतना महँगा फोन इस्तेमाल कर रहा हूं या आज मैं इतनी महँगी गाड़ी चला रहा हूं। कुछ लोग इसको इस्तेमाल करते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए। सेल्फ कॉन्फिडेंस मतलब अपने आप से कि यार आज मैं इतना पैसा कमा पा रहा हूं कि मैं आराम से डेढ़ लाख रुपए का आराम से फोन खरीद सकता हूं, आज मैं इतना पैसा कमा पा रहा हूं कि मैं अपने लिए चालीस लाख पचास लाख की बीएमडब्ल्यू या ऑडी गाड़ी ले सकता हूं। तो ये बड़े-बड़े ब्रांड्स आपके एस्टीम नीड को पूरा करते हैं। और एक कहावत कही जाती है कि आपकी नौ से पांच की नौकरी आपका पेट तो भर देती है, पर वो नौकरी आपके सपने पूरे नहीं करती। तो दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी चौथी नीड तक पहुँच पाते हैं, राइट। तो बड़े-बड़े ब्रांड्स आपके एस्टीम नीड को पूरा करते हैं। इसके साथ आप जब एक्सेसरीज वगैरह, आज आप देखिए, आज दो हजार रुपए का लेडीज बैग भी आता है और तीन-तीन लाख रुपए का लेडीज बैग भी आता है। आज सौ रुपए का परफ्यूम भी आता है और दस हजार रुपए का परफ्यूम भी आता है। तो ये एक्सेसरीज, ये सब आपकी एस्टीम नीड को कैटर करते हैं। आज लोगों का सपना होता है रोलेक्स की घड़ी लेना, तो आज जब लोग अफोर्ड नहीं कर पाते तो लोग नकली डालना शुरू कर देते हैं। नकली घड़ी अगर आप डालोगे तो आपकी सोच भी नकली हो जाएगी। सो मैं तो हमेशा कहता हूँ जिंदगी में इतना पैसा कमाना चाहिए कि लग्जरी आपके लिए आम बात बन जाए, राइट। इसके साथ लोग अपनी एस्टीम नीड को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, हम लोग फॉरेन ट्रिप्स जाते हैं। अब इमेजिन करो अगर मैं आपको फॉरेन भेजूं, आपको मैं आपकी फैमिली के साथ अगर मैं आपको let's example आपको मैं अगर स्विट्जरलैंड भेजूं जहाँ पे सारा खर्चा आपका मैं करूँ, बट कंडीशन क्या है कि आप अपनी फैमिली के साथ स्विट्जरलैंड तो जाओगे पर वहाँ पे एक भी फोटो नहीं खींच सकते, या आप किसी को बता नहीं सकते कि आप स्विट्जरलैंड गए हो। तो आधे लोग तो कहेंगे यार जब किसी को बता ही नहीं सकते, फोटो ही नहीं खींच सकते, तो भाई जाने का फायदा ही क्या, राइट। तो इस सब हम लोग क्या करते हैं, इस हम लोग दिखाने के लिए कि यार देखो मैं एक, मैं आज बाहर गया हूँ, हम लोग चेक इन करते हैं, हम लोग फोटो में डालते हैं। सो ये सब चीजें हमारी एस्टीम NEED को कैटर करती हैं, राइट। इसके साथ आ, मतलब एस्टीम NEED को द मोस्ट पावरफुल NEED कहा जाता है। तो चौथा सवाल आपने अपने आप से करना है कि क्या आज मैं वो काम कर रहा हूँ जहाँ पे मैं अपनी जिंदगी को वीआईपी बना रहा हूँ? क्या अगर आज मैं रेड लाइट पे खड़ा होता हूँ और मेरे साथ में एक ऑडी गाड़ी खड़ी होती है और मेरे मन में एक सवाल आता है कि काश ये ऑडी गाड़ी मेरे पास होती है, तो मुझे सोचने की जरूरत है क्योंकि काश ये ऑडी गाड़ी मेरे पास होती की बजाय उस ऑडी के अंदर बैठा हुआ व्यक्ति मैं क्यों नहीं हूं। My dear friends, again जिंदगी में ऐसा काम करिए ताकि आप अपने माँ बाप को, अपनी वाइफ को, अपने बच्चों को, और जब आप शीशे के सामने खड़े होते हैं, आपको शीशे के सामने जो व्यक्ति दिखाई देता है और अगर आपके मन में आता है कि यार जो व्यक्ति शीशे के सामने खड़ा है वो इससे अच्छी जिंदगी डिजर्व करता है, तो ये सवाल अपने आप से पूछो कि क्या आप ऐसा काम कर रहे हो जहां पे आप अपनी जिंदगी और अपने परिवार की जिंदगी को बेहतर कर पा रहे हो, राइट। इसके साथ my dear friends आगे बढ़ते हुए जो हमारी पांचवी NEED होती है उसे कहा जाता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन NEED भी आखिरी NEED होती है। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का मतलब क्या होता है, अगर मैं कोई सिंपल भाषा में समझाऊं तो जिस भी काम को करके आपको सुकून मिलता है, आपको खुशी मिलती है, मन की शांति मिलती है, उसे सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे एनजीओ, हम जब एनजीओ में कोई, हम लोग कभी अन्न दान करते हैं, हम लोग कभी एनजीओ में खाना, पैसा डोनेट करते हैं, तो वो करके जो खुशी मिलती है उसको सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कहा जाता है। हम कभी ब्लड डोनेट करते हैं, कभी आप रक्तदान करो तो आपको अच्छा लगता है कि मैंने कुछ अच्छा काम किया सोसाइटी के लिए। हम किसी गरीब इंसान का पेट भर देते हैं, किसी बच्चे के एजुकेशन का खर्चा उठा लेते हैं। तो हम जब भी दूसरों के लिए कुछ अच्छा करते हैं, उसको करके जो खुशी मिलती है उसे सेल्फ एक्चुअलाइजेशन कहा जाता है। एग्जाम्पल आपको देता हूँ, आपने कभी इमेजिन, आपने कभी नोटिस किया होगा ये जो गुरुद्वारे होते हैं, अब एक चीज देखो कि एक सरदार जी शायद एक करोड़ की गाड़ी में आते हैं गुरुद्वारे के अंदर, वो उस गुरुद्वारे में गाड़ी खड़ी कर खड़ी करता है और वही सरदार लोगों के झूठे बर्तन धो रहा होता है, वही सरदार लोगों की गंदी चप्पलें उठा रहा होता है, वही सरदार गुरुद्वारे में सफ़ाई कर रहा होता है, जिसे घर में खुद दस नौकर हैं। लेकिन गुरुद्वारे में आकर वो झूठे बर्तन भी धो रहा है, वो लोगों के गंदे चप्पलें भी साफ़ कर रहा है, उसको रख रहा है। क्यों? क्योंकि उसको वो काम को करके सुकून मिलता है कि मैं भगवान के घर पे कुछ अच्छा काम कर रहा हूँ। तो जब भी आप दूसरों के लिए कुछ करते हो, वो करके आपको जो खुशी मिलती है that is called self actualization my dear friends अपने बच्चे का पेट तो हर इंसान भरता है, मज़ा तो तब है जब आप दूसरों के बच्चों का पेट भर सको। सो इसीलिए दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं जो अपनी इस चीज़ के ऊपर काम करते हैं। आज हम पचास हज़ार रुपए का मोबाइल फ़ोन आराम से खरीद लेते हैं, लेकिन अगर किसी बच्चे को दस रुपए देने पड़ जाए तो हमें बहुत भारी लगता है, राइट? सो मतलब मैं आपको मेरा ये कहने का मतलब यही है आपसे कि आज हम जिस भी काम में हैं, क्या आज हम ऐसा काम कर रहे हैं कि हम दूसरों की जिंदगियों को बदल सके? अब आज मैं आपसे ये बातें क्यों कर रहा हूँ my dear friends? देखिए, अभी तक हमने पाँच जरूरतों के बारे में बात करी। बेसिक जरूरतें पूरी करनी चाहिए, इतना पैसा कमाओ कि आपकी सिक्योरिटी हो सके, आपका सोशल सर्कल बड़ा हो सके, आप अपनी जिंदगी को वीआईपी बना सको, आप दूसरों के लिए कुछ कर सको। अलग अलग इंडस्ट्रीज अलग अलग need को कैटर करती हैं। भाई आप नौकरी करके अपना पेट तो भर सकते हो, या आप एफडी वगैरह गोल्ड वगैरह बना सकते हो, बट नौकरी करके आप अपने परिवार का वर्ल्ड टूर पे नहीं जा सकते, नौकरी करके आप दो करोड़ रुपए की गाड़ी नहीं खरीद सकते अगर आप बहुत अलग नहीं हो तो, राइट? या नौकरी करके आप दूसरों को, दूसरों की जिंदगी को बदल नहीं सकते, या छोटा मोटा काम करके। तो अलग अलग इंडस्ट्रीज अलग अलग need को कैटर करती हैं। पर ये बातें मैं आपको अभी क्यों बता रहा हूँ, because my dear friends, जैसे मैंने कहा different industries cater to different need, अलग अलग इंडस्ट्री अलग need कैटर करती हैं, पर वेस्टीज इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म है, इकलौती ऐसी कंपनी है जो हमारी इन पाँचों की पाँचों need को पूरा करने में हमारी मदद करती है। My dear friends, आज हमारी नेट कंपनी में कितने सारे ऐसे लोग हैं जो आज मंथ, आज महीने के लाखों रुपए कमा रहे हैं। आज अगर आपके घर में महीने के पाँच लाखों रुपए वेस्टीज से आ रहे हों, तो चाहे सौ रुपए लीटर पेट्रोल हो, चाहे दो सौ रुपए लीटर पेट्रोल हो, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस लॉकडाउन के अंदर जहाँ पे बड़े-बड़े काम बंद हो गए थे, हमारी लीडर्स की इनकम आती रही। मतलब आज दाल चावल, आज ये सारी चीजें, आज हमारी बेसिक जरूरतें पूरा करना हम वेस्टीज में हमारे लीडर्स के लिए एक बहुत ही कॉमन बात बन चुकी है। जहां तक सिक्योरिटी की बात करूं, आज हमारे वेस्टीज में बहुत सारे लीडर्स आज हमारे बीच में नहीं रहे।
लेकिन उनके बनाया हुआ नेटवर्क आज भी उनकी फैमिली को पर मंथ एक बहुत हैंडसम इनकम दे रहे हैं। लाइफ का कुछ नहीं पता होता, लेकिन वेस्टीज में जो आज आप मेहनत करते हैं, आपकी आज की मेहनत आपके आने वाली कितनी जनरेशन को यहाँ पे एक सिक्योरिटी देती है। आज आप कोई जॉब कर रहे हैं, आपके जाने के बाद आपके बच्चे को आपकी पोजीशन नहीं मिलती, लेकिन वेस्टीज में आप जिस लेवल पे हैं, आप जब उस लेवल से चले जाते हैं तो वो पूरा का पूरा नेटवर्क, वो पूरा की पूरी इनकम आपकी फैमिली को चली जाती है। तो सिक्योरिटी है कि यार मैं वेस्टीज अपने आज के लिए नहीं कर रहा, मैं वेस्टीज अपने आज और आने वाली कितनी जनरेशन को सिक्योर करने के लिए कर रहा हूँ। आज सोशल NEED की बात करूं, आज एक 26 साल के लड़के को आज वो यूथ आइकन बन चुका है। मैं शिवम की बात करूं, शिवम गोस्वामी की, एक लड़का जो आज यूथ आइकन बन चुका है 26 साल की उम्र में, एक लड़की, कितने सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि आज लोग उनके ऑटोग्राफ लेते हैं, उनके फोटोग्राफ खिंचवाते हैं, उनको अपना आइडल मानते हैं। सोचिए कितनी, कितने 26 साल के लड़के होंगे जिनकी आज इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग है, लेकिन वेस्टीज में है। आ, उन लोगों ने जिंदगी में एक अच्छा डिसीजन लिया वेस्टीज को करने का, और आज लोग उनके बारे में जानते हैं, आज पूरा इंडिया उनके बारे में जानता है। कितने एग्जाम्पल्स हैं, कितने हजारों एग्जाम्पल हैं आज वेस्टीज में। आज लोग आपके साथ फोटोग्राफ खिंचवाते हैं, आपका सोशल सर्कल बढ़ता है। एग्जाम्पल देता हूँ, हमारे एक लीडर हैं, उनको वो एक बार कहीं से ट्रेनिंग करके आ रहे थे, तो उनका कार का एक्सीडेंट हो गया। तो उन्होंने क्या किया, दो लोगों को फोन किया। सबसे पहले अपने ब्रदर को फोन किया जो उस शहर से दूर रहता है, और दूसरा अपने डाउनलाइन को फोन किया। जब तक उनका ब्रदर उनके पास आ पहुंचता, तब तक उनके डाउनलाइन ने उनको हॉस्पिटल में एडमिट भी करवा दिया और उनका इलाज भी शुरू करवा दिया। इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे आपका सोशल सर्कल आपका बहुत बड़ा होता है, लोग आपसे प्रभावित होते हैं, आपके साथ फ्रेंडशिप करते हैं, आपके साथ काम करते हैं और अपनी जिंदगी को कामयाब बनाते हैं। इसके साथ एस्टीम NEED, आज कितने सारे ऐसे लोग हैं जो आज वेस्टीज में अगर कोई व्यक्ति ऑडी बीएमडब्ल्यू लेता है, मर्सिडीज लेता है, तो कोई अचंभा नहीं होता, because Vestige में आज ये कॉमन चीज बन चुकी है। आज लाखों रुपए के चेक वेस्टीज में आम बात बन चुकी है, फॉरेन ट्रिप्स वेस्टीज में आम बात बन चुकी है। आज कितने हजारों लोग आज वेस्टीज से फॉरेन जा चुके हैं, कितने सारे लोग आज अपने ड्रीम्स को पूरा कर चुके हैं। एक कपड़े कपड़े काटने वाला व्यक्ति आज बीएमडब्ल्यू मर्सिडीज चला रहा है। एक दोनों आंखों से अंधा व्यक्ति आज महीने के 4 लाख रुपए कमा रहा है। My dear friends, आज लोगों के लिए वेस्टीज में लग्जरीज एक कॉमन चीज बन चुकी है, राइट। और इसका सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, आज कितने सारे ऐसे लोग हैं, आज आप एक आप एक चीज देखो, आज हम वेस्टीज के जरिए चाहे ना चाहे बट लोगों को एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहे हैं, लोगों को अच्छी हेल्थ दे रहे हैं। इमेजिन करो, एग्जांपल एक सिचुएशन आपको देता हूं, आपको बहुत गुस्सा आया हुआ है, राइट। इतना गुस्सा आया हुआ है कि आप कोई भी आपके सामने आ जाए और आप अपना सारा गुस्सा उस पर निकाल दोगे, और उसी गुस्से के टाइम पे अगर आपके डाउनलाइन का फोन आ जाता है तो हम क्या करते हैं, हम अपना सारा गुस्सा भुलाकर उसको बोलते हैं हाँ जी बताओ सर कैसे याद किया। इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे हम अपनी प्रॉब्लम को भूलकर लोगों को सपोर्ट करते हैं ताकि वो वेस्टीज में कामयाब हो जाएं। तो वेस्टीज एक वो कंपनी है जहां पर जब आप मेहनत करते हैं तो वो आपकी इन पांचों की पांचों नीड को कैटर करती है। तो आपने अपने आप से एक सवाल ये पूछना है कि आज आप वेस्टीज में जो भी काम कर रहे हैं, जो भी इनकम ले रहे हैं, आप अपनी किस नीड को पूरा कर रहे हैं और आपको कहां तक पहुंचना है। दूसरा, आपके सामने जो व्यक्ति आया है वो जिंदगी में क्या चाहता है, उसको वैसे सॉल्यूशन दो। अब इमेजिन करिए अगर आपको रतन टाटा को वेस्टीज समझाने का मौका मिले और आप रतन टाटा को बोलोगे सर मैं आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी के बारे में बताना चाहता हूँ जहां पे आप अपने लिए एक दिन जैगुआर गाड़ी ले लोगे, तो शायद कभी आपकी बात नहीं सुनेगा, क्योंकि जो इंसान जैगुआर का मालिक है, जिसकी कंपनी जैगुआर है, तो वो उसको आप जैगुआर से MOTIVATE नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको रतन टाटा को आप ये बोलो कि सर मैं आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी बताना चाहता हूँ जहां पे आप कितने लाखों लोगों को एक वो व्यवसाय दे सकते हो जिससे वो अपनी जिंदगी को बदल सकते हैं, तो शायद ये बात उनको MOTIVATE करती है। तो ये पिरामिड हमें अपने अपने लेवल को भी बताता है कि हम कहाँ पे, हमें कहाँ तक पहुंचना है और हमारे सामने जो व्यक्ति है वो जिंदगी में क्या चाहता है, पहले ये समझिए और उसके बाद जब आप उसको वेस्टीज में ज्वाइन करवा के सॉल्यूशन दोगे तो वो आपके साथ काम भी करेगा और लगकर आपका कामयाब।